जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। तुला राशि वालों के लिए जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने कैसे रहेंगे, इस वीडियो में हम विशेष रूप से चर्चा करने वाले हैं जीवन के सभी मुख्य पहलुओं के लिए। ये तीन महीने आपके लिए बहुत बड़े और अच्छे संकेत ला सकते हैं, क्योंकि गोचर के अंदर बनने वाले योगों ने ये प्रमाणित किया है कि ये तीन महीने आपके लिए लाइफ के अंदर एक बड़ा चेंज, कुछ नया बदलाव और कुछ बेहतर परिस्थिति पैदा करने में सक्षम हैं। उसको मैं आपको प्रमाण के साथ बताऊंगा कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये गोचरीय व्यवस्था है जिसको हम आपकी चंद्र यानी राशि के आधार पर देखते हैं। अगर ऐसी गोचर की स्थिति के साथ साथ आपकी कुंडली की दशा और फल भी बेहतर हैं तो आपको वो सौ प्रतिशत रिजल्ट लेने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ हम बात करेंगे ब्रह्मांड में चलने वाले ग्रहों की स्थिति के बारे में कि आने वाले तीन महीने कैसे होंगे तुला राशि वालों के लिए। जीवन के सभी मुख्य क्षेत्र शिक्षा, व्यवसाय, विवाह, संतान, शारीरिक स्थिति, मान सम्मान, नौकरी, व्यापार, पैसा, धन दौलत कैसा होगा इन तीन महीने में तुला राशि वालों के लिए ये समय। देखिए, मैं हमेशा से ये कहता हुआ आया हूं कि अगर राशि का मालिक मजबूत है, राशि का मालिक ब्रह्मांड में अच्छी अवस्था में चल रहा है, आपकी राशि के मित्र ग्रह अच्छी अवस्था में चल रहे हैं, तो वो आपको किसी न किसी मुकाम तक पहुंचाते हैं। उसी मुकाम को बताते हुए कि भी कौन से ऐसे प्लेनेट हैं जो आपके लिए फेवरेबल होते हैं। थोड़ा मोटे तौर पे ज्योतिष को लेके चलें तो शुक्र के लिए बुध, शनि परम मित्र ग्रहों की संज्ञा में आते हैं कि अगर जिन लोगों की तुला राशि है तो उनके लिए शनिदेव जो कि योग कारक होते हैं और बुध जो कि भाग्येश हैं आपके, अगर यही मजबूत हो जाएं तो यही आपकी बहुत सारी जीवनचर्या, बहुत सारी स्थितियों को संभाल लेते हैं। आप सबसे पहले देखिए कि आपकी राशि के जो लॉर्ड हैं वो शुक्र हैं। शुक्र राशि के लॉर्ड हैं। महीने की शुरुआत होती है और शुक्रदेव का भ्रमण काल यदि हम देखना शुरू करें तो 18 जून से 13 जुलाई तक शुक्रदेव वृषभ राशि में रहेंगे। भले ही अष्टम है लेकिन ये स्वराशि है। ग्रह का अपने भाव में जाना उसको नुकसान नहीं करता जब तक कि वो अपने भाव में पीड़ित ना हो।
कोई भी ग्रह किसी भी भाव में जाएगा वो उस भाव के अच्छे फल देगा अगर वो वहाँ पीड़ित नहीं है। तो यहाँ पर शुक्र पीड़ित नहीं है, अष्टमेश अष्टम में अपनी स्वराशि के अंदर है, अच्छा ही माना जाता है, फलदायक ही साबित होता है। सिर्फ लगभग लगभग तेरह जुलाई तक ये वृषभ में है, लेकिन उसके बाद इनकी स्थिति को आप देखो और प्लेनेट को समझो कि प्लेनेट राशि का मालिक होके नाइन्थ हाउस में राजयोग, कि अब राशि का मालिक भाग्य स्थान में चलेगा, यानी भाग्य का और राशि का एक ज़बरदस्त संबंध बन गया कि अब आपका भाग्य आपका साथ देगा। अब ईश्वरीय कृपा, ब्लेसिंग्स, आशीर्वाद, पिता पक्ष, इनकी तरफ से आपको फ़ायदा मिलेगा। नाइन्थ हाउस हायर एजुकेशंस, धार्मिक यात्राएं, धार्मिक काम, धर्म से संबंधित जुड़े हुई स्थितियों के लिए जाना जाता है। और यहाँ से बैठ के शुक्र की स्थिति अगर तीसरे घर पे दृष्टि देती है तो भाग्योन्नति के लिए यात्राएं भी करनी पड़ती हैं और उस यात्रा का लाभ भी मिलता है। फिर शुक्रदेव आएंगे कर्क राशि के अंदर, राशि से दशम में। कब आएंगे? लगभग 6 अगस्त से लेके 31 अगस्त तक शुक्र रहेंगे राशि से दशम में। राशि का मालिक राशि से दशम में कार्य क्षेत्र में उन्नति के लिए अच्छा होता है। शुक्र एक शुभ ग्रह है। शुभ ग्रह होने के नाते, राशि के मालिक होने के नाते अगर ये दशम भाव में आते हैं तो ये आपके कार्य क्षेत्र के अंदर स्ट्रगल को ख़त्म करते हैं, बाधाओं को दूर करते हैं। कहते हैं सौम्य ग्रहों का संबंध जितना ज़्यादा कर्म भाव से होगा उतना ही ज़्यादा इजी गोइंग आपका काम धंधा या व्यापार या नौकरी होगी। ऐसे समय में काम धंधे में यश बढ़ना, सम्मान मिलना, नौकरी के क्षेत्र में नौकरी में तरक्की, व्यापारिक क्षेत्र में व्यापार में तरक्की, नया काम मिलना, नया व्यापार, नई नौकरी मिलने के संकेत इस शुक्र की वजह से दिख रहे हैं। वहीं शुक्र पहले भाग्य में थे, फिर कर्म में आए और फिर पहुंचेंगे लाभ स्थान में। लाभ स्थान में आप समझिए इकतीस अगस्त से 24 सितंबर तक, यानी सितंबर के ऑलमोस्ट लास्ट तक भी अगर आप देखो तो शुक्र की स्थिति एकादश भाव के फल दे रही है। अब आप थोड़ी देर के लिए सोचो कि आपके राशि के मालिक शुक्र का भ्रमण कितना सुंदर है। पहले वो भाग्य स्थान में आया, फिर वो कर्म स्थान में आया, फिर वो लाभ स्थान में आया, यानी तीनों ही स्थान उनके लिए फेवरेबल। जहाँ से बैठ के वो, यहाँ से बैठ के थर्ड हाउस आपके एफर्टों को देखेगा, यहाँ से बैठ के आपके सुख साधनों को देखेगा और यहाँ से बैठ के आपकी शिक्षा विद्या संतान को देखेगा। यानी सभी जगह से शुक्र की स्थिति बहुत बेहतर और राशि का मालिक मजबूत, तो समझिए राजयोग लेने के लिए आप तैयार, क्योंकि राजयोग मिलता किसे है? जिस व्यक्ति की राशि होती है उसे मिलता है। और जब वो राजयोग को भरने के लिए, राजयोग को ग्रहण करने के लिए ही मजबूत नहीं है, तो ऐसे राजयोगों का फल क्या है? यानी एक बुद्धिहीन व्यक्ति जिसको समझ ना हो, जो विवेकहीन हो, उसको आप करोड़ों रुपए दे दो, उसके लिए तो सब व्यर्थ है। वो इधर उधर फेंक देगा, बांट देगा, लोग उसको ठग लेके जाएंगे।
तो जब राशि का मालिक प्रबल तो स्थितियां भी प्रबल। अब उसी स्थिति में एक और ग्रह चार चांद लगाएगा, वो है भाग्येश बुध। के बुध को आप देखिए मिथुन राशि में स्वराशि के होके चलेंगे। कब? 2 जुलाई से 16 जुलाई, यानी आधी जुलाई तक बुध का भाग्येश होके भाग्य स्थान में जाना। शुक्र भी यहाँ कुछ समय के लिए होंगे ही होंगे, यानी राशि का मालिक प्रबल, भाग्य स्थान का मालिक प्रबल, ninth lord in ninth house. तो नौवा घर मोटे जो तरह तरीके से ज्योतिष जानो कि भाई भाग्य का मालिक भाग्य में है, मेरे लिए कुछ ना कुछ तो भाग्य में बढ़ोतरी करके जाएगा, मुझे कुछ ना कुछ भाग्य में उछाल तो लेकर जाएगा। तो भाग्येश का भाग्य स्थान में रहना अच्छा है। वही भाग्येश का दशम भाव में आना, दशम का बुध व्यापारिक दृष्टिकोण से तो बहुत ही बेहतर है। आप इसको ये मान सकते हैं कि कार्य क्षेत्र के अंदर प्रगति चाहिए तो बुद्धिमानी चाहिए, लॉजिक चाहिए, तर्क चाहिए, डिसीजंस चाहिए, योजनाएं चाहिए। कहाँ से मिलते हैं वो सब? वो सब मिलते हैं बुध से, क्योंकि बुध को गणितज्ञ, अकाउंटेंट, व्यापारी, लॉजिक देने वाला, सही समय पर सही बात मुंह से निकल जाए तो वो बुध के बिना नहीं आती। दशम का बुध सदैव ही फलदायी होता है, ऐसा बहुत शास्त्रों में अलग-अलग तरीके से लिखा हुआ है। तो दशम के बुध की अपने आप में बहुत अच्छी परिभाषा कि भाग्य का मालिक यानी कर्माधिपति धर्माधिपति राजयोग। <clears throat> वहीं बुध की यह स्थिति फिर पहुंचेगी सिंह राशि के अंदर। अब बुध को आप देखिएगा 31 जुलाई से 20 अगस्त तक सिंह राशि में रहेंगे, यानी अब भाग्येश का लाभ भाव से बन रहा है संबंध कि मेरा भाग्य अब लाभ से जुड़ गया, अब तो मेरे भाग्य को लाभ देना ही पड़ेगा, अब तो मैं विद्या से, बुद्धि से, ज्ञान से लाभ प्राप्त ही कर लूँगा। यानी शुक्र की ही बोली बोल रहा है बुध। जैसे शुक्र ने रिजल्ट दिए भाग्य, कर्म और लाभ के, वैसे ही बुध ने भी रिजल्ट दिए भाग्य, कर्म और लाभ के, और बाद में बुध उच्चस्थ हो जाएंगे। यानी बुध की इन चारों भावों के अंदर स्थिति और युति, दृष्टि सभी तरीके से बेहतर है। तो आप जान लीजिए, अगर तुला राशि वालों आपको शुक्र या बुध की दशा अंतर या प्रत्यंतर भी चल रही है तो आपके लिए कुछ समय ऐसा आएगा जो आपके बहुत सारे रुके हुए काम को बना देगा, आपके लिए सफलता के द्वार खोल देगा ये ग्रह। अब आप ऐसी स्थिति में मंगल को भी देखना शुरू करें कि मंगल आपके लिए धन देने वाला प्लेनेट है, second lord and seventh lord. सप्तमेश का सप्तम में जाना रोचक योग बनाता है, और ग्रह जब सप्तम भाव अपनी राशि का हो तो उसको बर्बाद नहीं करता।
कुछ लोग इसको ये कहते हैं कि मंगल राहु के साथ है। हाँ, राहु भी मंगल की भाषा बोलेगा, लेकिन मंगल अपनी स्वराशि में, इसलिए राहु उसका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। सिर्फ राहु यहाँ इतना ही करेगा कि वो मंगल को उत्तेजित करेगा, उत्तेजित करेगा, जोश दिलाएगा, क्रोध दिलाएगा, जीवन साथी के साथ थोड़ी अनबन कराने का प्रयास करेगा ये ग्रह। लेकिन मंगल का संबंध यहाँ से बैठ के राशि दशम भाव पे चौथी दृष्टि और धन भाव पे, यानी मंगल का लगातार एनर्जी देना, ऊर्जा का संचार है मंगल। सेनापति कह लेते हैं मंगल को कि अगर चौथ सप्तम में मंगल हो तो चौथी दृष्टि जब दशम पे आती है कि मुझे अपने कार्य क्षेत्र से सुख लेने के लिए हर संभव कोशिश करनी पड़े तो मैं उसके लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं अपना काम धंधा चलाकर ही मानूंगा। इसको कहते हैं एफर्टों के साथ कार्य क्षेत्र में तरक्की कराने का योग। राहु कहते हैं कि भैया मंगल की राशि में बैठा है इसलिए मंगल के गुण ग्रहण करेगा, इसको कहते हैं जोश में कमी नहीं है। बस वे ऑफ टॉकिंग थोड़ी मधुर रखें, जल्दबाजी से बचें, जोश को कहाँ प्रयोग करना है, ताकत का इस्तेमाल कहाँ करना है, उसका थोड़ा सा ध्यान आपको रखना है। 10 अगस्त से 15 अक्टूबर तक मंगल वृषभ में रहेंगे। यहाँ से बैठ के मंगल का संबंध एकादश भाव पर चौथी दृष्टि और दूसरे घर पर सप्तम दृष्टि, यानी धन के आगमन लगातार मंगल दिलाएगा। लेकिन थोड़ी थोड़ी सी गलत फहमियों से वैवाहिक जीवन के अंदर तनाव भी इसी योग से आता है कि मंगल अगर यहाँ से बैठ के फिर अब यहाँ चला जाएगा तो ये अष्टम है, है तो ये आठवां ही घर है, तो ये उसकी शत्रु की ही राशि, लेकिन मंगल का संबंध लगातार लाभ से बनता है, इसलिए सोर्स ऑफ इनकम तो मिलते रहेंगे, थोड़ा बहुत डिस्टरबेंस मैरिड लाइफ को लेकर भी आएगा, क्योंकि राहु मंगल की राशि में तब अकेले रह जाएंगे और राहु की मंगल की राशि में बैठना और मंगल का अष्टम में जाना, यानी ये समय थोड़ा ज़्यादा टिपिकल होगा वैवाहिक संबंधों को संभालने के अनुसार। तो उस दौरान थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। सूर्य ने भी बहुत साथ दिया है आपका। सूर्य आपके लिए लाभेश है। अगर आप सूर्य की यात्रा को देखो तो पहले सूर्य कर्क राशि में दिग्बली, फिर उसके बाद एकादश भाव में स्वग्रही। हम देखते हैं 16 जुलाई से 16 अगस्त तक कर्क में दिग्बली सूर्य, एकादशेश का कर्म में जाना, फिर एकादशेश का एकादश में यानी 16 अगस्त से 16 सितंबर के बीच आना, यानी शुक्र, बुध और सूर्य, ये वो तीन प्लेनेट आपके लिए हैं कि ये आपको लगातार भाग्य कर्म के अंदर एक सुंदर राजयोग की स्थिति को दर्शाते हैं। ऐसे में इनकी दशा भी मिल जाए तो आपके वारे न्यारे हो जाएंगे। अब बचा दो ऐसे ग्रह जिनके बिना कोई काम होता ही नहीं है। कौन है वो ऐसे दो ग्रह? शनि और बृहस्पति। कौन है बृहस्पति? धन कारक हैं बृहस्पति। कहाँ पे हैं जय? आपकी राशि के लिए शत्रु हैं, लेकिन जब कोई ग्रह स्वराशि का हो के छठे घर में चल रहा हो तो वो भाव का नुकसान नहीं करता। यहाँ से बैठ के बृहस्पति की पंचम दृष्टि आपके कार्य क्षेत्र को संभालती है, आपके खर्चों को कंट्रोल करती है, आपकी यात्राओं को सेव करती है, तो आपको धन भी दिलाती है। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि धन भाव पर पड़ती हो तो। तो इसको कहते हैं लगातार प्लेनेट ने एक ऐसी रूपरेखा बनाई है जो लाभ दे। अब इस बृहस्पति के अंदर एक पॉइंट और बढ़ गया कि ये बृहस्पति शनि के उत्तराभाद्रपद नक्षत्र में गोचर करेंगे उस दौरान, और उत्तराभाद्रपद नक्षत्र किसका है? शनि का नक्षत्र है। ये वही शनि है जो आपकी राशि के लिए मित्र है, ये वही शनि है जो आपके लिए योग कारक है, ये वही शनि है जो चतुर्थ और पंचम के फल देंगे। और ये शनि वक्री होकर चौथे भाव में चलेंगे, जिसको कुछ समय के लिए लगेगा भैया मेरी शनि की ढैया फिर से वापस आ गई, लेकिन भाई शनि की ढैया आपको कुछ भी नहीं करेगी, क्योंकि ज्योतिष के मोटे नियमों को लगाओ, राशि के मित्र हैं शनि। एक बात, चौथे का मालिक चौथे में भूमि जमीन ज़्यादा, सुख साधनों में वृद्धि, सुख देना, उनके अंदर वृद्धि करना, ऐसे कार्यों के अंदर वृद्धि देना कहलाता है। शश योग के साथ चलेंगे शनि, वक्री होके चेष्टा बल से मजबूत होके चलेंगे शनि। शनि की दृष्टि पहुंचेगी बृहस्पति पे, और वो बृहस्पति शनि के नक्षत्र में है, यानी यहाँ बृहस्पति भी शनि की भाषा बोलेंगे। और शनि पंचमेश भी हैं, यानी विद्या, शिक्षा, एजुकेशन, इन फील्ड के लिए अच्छा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सफलता, कि एग्जाम में बैठ जाओ, तैयारी कर लो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि छठे घर में बृहस्पति मजबूत है शनि के नक्षत्र में, और शनि पंचमेश चतुर्थेश हैं, यानी योग कारक हैं आपके लिए। शनि की दशम भाव पे दृष्टि, बृहस्पति की दशम पे दृष्टि, दो ग्रह जिसको एक को काल और एक को फल कहा जाता है, वो दशम पे देखें। और जो व्यक्ति ये कहता हो कि मेरी नौकरी नहीं लग रही, मुझे नौकरी नहीं मिल रही, लिखित में ले लो आप, अगर आपको दशा अच्छी चल रही है, गोचर फेवर में, जुलाई-अगस्त-सितंबर 3 महीने में आपको नौकरी मिल जाएगी। जिनको नौकरी है उनको तरक्की हो जाएगी, उनको प्रमोशन हो जाएगा, उनका काम बन जाएगा। क्योंकि शनि बृहस्पति के मेल जोल ने भी यही दर्शाया है। चाहे एजुकेशन करो, हायर एजुकेशन करो, किसी चीज़ में एंट्री करो, आपके लिए टोटल कॉम्बिनेशन फेवरेबल है। यानी बुध, शुक्र, सूर्य ये राजयोग बना रहे हैं, शनि भी राजयोग के फल दे रहे हैं, राशि का मालिक शुक्र मजबूत है। आप बहुत ही मोटे तौर पर जितना ज्योतिष को सरल लेके चलोगे उतना बेहतर रहेगा कि किसी भी हॉरोस्कोप को उठाओ, अगर उसके प्लैनेट्स भाग्य, कर्म और लाभ स्थान में ज़्यादा बैठते हैं, केंद्र त्रिकोण में ज़्यादा बैठते हैं, तो भैया वो हॉरोस्कोप तो नेचुरली मजबूत हो गई।
कहीं ना कहीं एक प-, एक पृष्ठभूमि मजबूत प्राप्त हो गई उसे। ऐसी ही पृष्ठभूमि मिल रही है आपको जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने। तो यहाँ मैंने अपनी तरफ से जो समझाने का प्रयास था कि प्लेनेट कहाँ जाकर क्या मूवमेंट करते हैं, उसका क्या फल होता है। फिर से इसी प्रकार की जानकारी दूंगा आपको इसी तीन प्रक-, तीन महीनों की तरह। बने रहिएगा आप सभी मेरे साथ। जय श्री राम।